Hello friends, आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स बात करेंगे इस वीडियो के अंदर में crypto market news के ऊपर। अभी के टाइम में मार्केट में जो बड़ी न्यूज़ दिखेगी सबको बारी बारी से कवर करते चलेंगे। तो चलो फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले वाले न्यूज़ के ऊपर मैं बात करें तो यहाँ पे जो हुओबी ग्लोबल है इसने एक्वायर कर लिया है Latin American crypto exchange Bitex को। तो चलो फ्रेंड्स आते हैं नीचे और जो भी डिटेल्स प्रोवाइड की है थोड़ा उसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स बोला जा रहा है कि जो digital currency exchange Huobi Global है उसने रिवील की है इस बात को कि उसने एक्वायर किया है बीटेक्स को। बीटेक्स एक क्या है तो लैटिन अमेरिकन crypto प्लेटफॉर्म है और ये कहाँ कहाँ पे ऑपरेट करती है तो अर्जेंटीना, चिली और इस तरह से आपको यहाँ यहाँ पे ऑपरेट करती है। अब देखो तो Huobi details that the company is stepping up its presence in Latin America. तो यहाँ पे हुओबी ने डिटेल में ये बात बताते हुए बोला है कि ये जो कंपनी है मतलब हुओबी ग्लोबल जो है ये क्या कर रही है तो अपना कदम जो है बढ़ा रही है लैटिन अमेरिका के तरफ, उसके यहाँ अपनी जो प्रेजेंस है उसको वहाँ पर दिखाना चाहती है। और ये बिलीव करती है कि the region will be one of the most active crypto adoption areas world wide. और इसका ये मानना है कि जिस रीजन में ये अब जाने जा रहा है और बीटेक्स को जिस तरह से इसने पूरी प्लानिंग के साथ में एक्वायर की है तो उसका सबसे बड़ा रीज़न इसको ये लगता है, इसका एक विश्वास है कि जो आपको लैटिन अमेरिका वाला जो एरिया पड़ता है वर्ल्ड वाइड में अगर बात करें तो वो एक सबसे ज़्यादा crypto एडॉप्शन के मामले में सबसे एक्टिव एरिया जो है, रीजन जो है साबित होगी, इसका ऐसा मानना है, जिस कारण से इसने बीटेक्स को एक्वायर किया है। अब इसी के बारे में नीचे आएंगे तो बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। तो चलो फ्रेंड्स बढ़ते हैं अपने अगले न्यूज़ के लिए। तो फ्रेंड्स बात करें इस वाले न्यूज़ के ऊपर तो यहाँ पर देखो बोला जा रहा है why the crypto industry in Indonesia is set to leapfrog competing market. मतलब जो सारे crypto इंडस्ट्रीज हैं वो इंडोनेशिया के तरफ क्यों रुझान कर रहे हैं और वहाँ पे लीप फ्रॉग का आप समझ सकते हो मेढक कूद करके या फिर एक दूसरे को कम्पीट करते हुए जो इंडोनेशिया के मार्केट है उसके तरफ बढ़ा बढ़ना, उसमें एंट्री करना। तो फ्रेंड्स अब आते हैं नीचे में और बात करेंगे यहाँ पे थोड़ी डिटेल्स में। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बोला जा रहा है कि सबसे पहले तो जो 270 मिलियन मतलब इतने जो लोग हैं कहाँ पे, तो आपको इंडोनेशिया के अंदर में है। और इंडोनेशिया आपको जो है फोर्थ मोस्ट पॉपुलस कंट्री है अगर वर्ल्ड की बात करें। और यहाँ पे इसकी इकोनॉमी की बात करें तो ये एक लार्जेस्ट मार्केट है एशिया के अंदर में, मतलब वन ऑफ the largest है। मतलब जिस तरह से लार्जेस्ट मार्केट है उसी तरह से ये भी एक लार्जेस्ट मार्केट वाली कंट्री जो है बिलोंग करता है एशिया के अंदर में। अब यहाँ पे बोला जा रहा है it also has a large unbanked population, मतलब इसके पास बहुत बड़ा नंबर है, पॉपुलेशन है जो कि एक अनबैंक्ड पॉपुलेशन है। मतलब आप अनबैंक्ड मतलब हो सकता है उनके पास बैंकिंग वगैरह की सुविधा नहीं होगी, वो बैंक वगैरह में बिलीव नहीं रखते होंगे या फिर उनके पास बैंक अकाउंट वगैरह नहीं होगा, इस तरह से कुछ यहाँ पे बोला जा रहा है। तो फ्रेंड्स अब यहाँ पे आगे बढ़े तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो रिसेप्टिव रेगुलेटरी इन्वायरमेंट है और जो एडिशनल फैक्टर्स हैं जो कि क्या कर रहे हैं, तो जो crypto इंडस्ट्री है उनको इस तरफ रुझान बढ़ा रहे हैं, मतलब उनको इधर अट्रैक्शन जो है मिल रहा है और उनको ऐसा लगता है कि वो यहाँ पे स्टैंड आउट कर पाएंगे crypto एडॉप्शन के तौर पे। और यहाँ पे crypto एडॉप्शन के लिए और crypto के मतलब ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा चांस जो है लगता है, जिस कारण से crypto इंडस्ट्री को ऐसा लगता है कि यहाँ पर जो है एक कंपीटिंग मार्केट हो सकती है, मतलब जो मार्केट होगी वहाँ पे एक कंपटीशन देखने को मिल सकता है, क्योंकि सारी crypto इंडस्ट्री जो भी बड़े बड़े इंस्टीट्यूशंस है सब इस मार्केट का हिस्सा बनना चाहेंगे, सब यहाँ के जो लोग हैं उनके साथ काम करना चाहेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अब देखो कि जो लेटेस्ट एपिसोड है आपको न्यूज पॉडकास्ट की, वहाँ पर जो expert हैं, जो लोकल expert हैं, उन्होंने एक्सप्लेन किया है कि क्यों इंडोनेशिया crypto कम्युनिटी के तरफ में रुझान बाकी लोगों का बढ़ रहा है। और यहाँ पे बताया गया है all about the Indonesian crypto community के बारे में बहुत सारी बातें जो है इनकी नई पॉडकास्ट के बा-, अ, मतलब पॉडकास्ट के अंदर में बताया गया है। जैसा कि आपको मैं अगर दिखाऊं तो फ्रेंड्स मैं हाईलाइट करूंगा, तो आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे बोला जा रहा है why the crypto industry, वही सेम टॉपिक जो ऊपर में हम लोगों ने पढ़ा था। और यहाँ पे टाइम पीरियड की बात करें तो यहाँ पे लगभग ये सैंतीस मिनट उनचास सेकंड का ये पॉडकास्ट है, मतलब कि एक ऑडियो है और ये ऑडियो क्लिप में पूरी चीज़ जो है डिस्कशन है और इसमें बहुत सारे रीज़न बताया गया है कि आखिर क्यों जो है ये मतलब आपको इंडोनेशियन crypto कम्युनिटी जो है वो खास स्पेशल क्यों है और वहाँ पे क्या-क्या फ्यूचर है या किस तरह से ग्रोथ हो सकती है और क्यों crypto इंडस्ट्री जो है वहाँ पर ऐसा मानती है कि एक कंपीटिंग मार्केट हो सकता है। तो इसके बारे में इस पॉडकास्ट में पूरी डिटेल्स आपको मिलेगी और इस पॉडकास्ट को अगर आपको सुनना है तो आप इसके बारे में सर्च करना गूगल पे आपको इजीली मिल जाएगी। तो चलो फ्रेंड्स अब हम लोग बढ़ेंगे अपने अगले न्यूज़ के लिए, क्योंकि इसमें और कुछ अब ज़्यादा नहीं है। तो फ्रेंड्स बात करें इस वाले न्यूज़ के ऊपर तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो जेपी मॉर्गन है इन्होंने क्या किया है, तो ब्लॉकचेन यूज जो है फाइनेंस सेक्टर में उसको इंक्रीज करने की, वृद्धि करने की जो बात है निकल कर आ रही है जेपी मॉर्गन की तरफ से। साथ ही साथ इन्होंने बोला कि prepare to offer related services, कि इससे जुड़ी जो भी सर्विसेज है उसको ये ऑफर करने के लिए, इस तरह की सर्विसेज को ऑफर करने के लिए भी ये तैयार हो रहे हैं। तो चलो फ्रेंड्स अब थोड़ा सा हम लोग नीचे आएंगे और बात करेंगे इसी के बारे में थोड़ी सी डिटेल्स में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स बोला जा रहा है कि जेपी मॉर्गन एक्सपेक्ट्स, उम्मीद करता है कि ब्लॉकचेन जो यूज है फाइनेंस के सेक्टर में, मतलब कि फाइनेंस में और increase as the crypto sector growth, जिस तरह से जो crypto सेक्टर आपको बढ़ रही है उसी तरह ब्लॉकचेन की जो यूज है फाइनेंस में वो भी बढ़ने वाली है। The global investment bank, जो कि जेपी मॉर्गन एक ग्लोबल इन्वेस्टमेंट बैंक है, तो वो कहता है कि we want to make sure that we are able to not only support that but also be ready to provide related services. तो फ्रेंड्स यहाँ पे इनका कहना है कि हम ये श्योर करना चाहते हैं, ये निश्चित करना चाहते हैं कि हम सिर्फ आपको जो है सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए, मतलब सपोर्ट देने के लिए सिर्फ जो है crypto सेक्टर या फाइनेंस में जो ब्लॉकचेन का यूज है उसके लिए सिर्फ तैयार नहीं है, बल्कि हम उस सर्विस को, उससे रिलेटेड जु-, जुड़ी जो भी सर्विसेज है उसको प्रोवाइड करने के लिए, प्रोवाइड किसको किया जाएगा तो कस्टमर को किया जाएगा, उस चीज़ के लिए भी हम पूरी तरह से तैयार हैं। तो फ्रेंड्स अब इसी के बारे में यहाँ पर पूरी रिपोर्ट देखने को मिलेगी। अब यहाँ पे बोला जा रहा है जिस तरह से ब्लूमबर्ग ने रिपोर्ट किया थर्सडे के दिन, और यहाँ पे जेपी मॉर्गन चेज और को फोर सीचेज और यहाँ पे किस तरह से बात वगैरह जो हुई है यहाँ पर निकल कर आ रही है। अब इसी के बारे में सब कुछ यहाँ पे बा-, बात जो है आपको डिटेल्स में देखने को मिलेगी।
अब यहाँ पे कुछ ट्रांजैक्शन वगैरह की बात हो रही है, जो यहाँ पे बताया जा रहा है कि इस तरह की पहली ट्रांजैक्शन जो है कब हुई, तो आपको 20 मई को हुई है। कुछ ये ब्लॉकचेन वगैरह यूज करके ये लोग कुछ मतलब एक नई तरह की पहल जो इनिशिएटिव जो है कर रहे हैं। अब फ्रेंड्स मैं इसको करूँगा हाईलाइट, उसके बाद से और भी हम लोगों को न्यूज़ पढ़ना है, इसलिए ज़्यादा टाइम यहाँ पे नहीं दे पाएंगे। तो फ्रेंड्स इसे भी थोड़ा सा देख लो यहाँ पर, और फ्रेंड्स इसे करता हूँ फिर से मैं हाईलाइट, उसके बाद से फ्रेंड्स हम लोग बढ़ेंगे अपने अगले न्यूज़ के लिए। तो फ्रेंड्स बात करें इस वाले न्यूज़ के ऊपर, तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि आफ्टर डिफॉल्टिंग, मतलब जो भी चूक जो भी गलतियाँ हुई जिस कारण से आज श्रीलंकी श्रीलंका का स्थिति थोड़ा गड़बड़ है, दयनीय है, तो जो कुछ भी है यहाँ पर श्रीलंका अब ये प्लान कर रहा है कि वो क्या करेगा, तो 2.8 बिलियन डॉलर की वर्थ की जो रुपीज है उसको जो है प्रिंट करने के बाद जो है निकल कर आ रही है कहाँ से, तो श्रीलंका के अंदर से। फिर से फ्रेंड्स 2.8 बिलियन डॉलर इस वर्थ की जितनी भी रुपीज बनती है उसको ये प्रिंट करने के जो है प्लान कर रहा है। साथ ही साथ यहाँ पे ये भी उम्मीद जताया जा रहा है कि इससे ये क्या होगा, तो जो Inflation रेट है वो टॉप पे पहुंच जाएगा, बहुत ही ज़्यादा शीर्ष पे पहुंच जाएगा, 40% जो है बढ़ जाएगी, इस तौर पे यहाँ पे कहा, कहा जा रहा है। तो फ्रेंड्स अब थोड़ा सा पहुँचेंगे, मतलब नीचे में आएंगे और डिटेल्स में बात करेंगे। तो यहाँ पर देखो जो government in crisis stricken Sri Lanka, मतलब जिस तरह से क्राइसिस वहाँ पे चल रही है उसी बीच श्रीलंका ने ये बोला कि वो बहुत ज़्यादा मतलब और ज़्यादा जो है पैसा जो है छापेगी और अपनी जो भी स्पेंडिंग है इंफ्रास्ट्रक्चर पे उसको क्या करेगी, तो कम करेगी, उसको खर्चा को इंफ्रास्ट्रक्चर वाली खर्च को अपनी कम करेगी। और ये सब सब कुछ एक तरह का प्रयास है। और ये प्रयास क्यों कर, कर, करा जा रहा है कि वहाँ के जो आबादी है, जो वहाँ के अशांत आबादी है उसको शांत किया जा सके। वहाँ भी जो मतलब इकोनॉमिकल एक तरह से क्राइसिस चल रहा है, बहुत पैसे कौड़ी की बहुत तंगी आ चुकी है, तो उस अशांत आबादी को, अपने यहाँ के सिटीजन को, अपने यहाँ के पॉपुलेशन को शांत कर सके, इसलिए ये जो है बहुत ज़्यादा नोट छापने की बात कर रहा है। हाँ, जिससे कि एक इम्पैक्ट भी पड़ने वाला है कि ये जो इनकी डिसीजन होगी इससे क्या होगा, तो ज़्यादा से ज़्यादा पैसा छापने के कारण से जो Inflation रेट है वो राइज होकर 40% तक जा सकती है, जो कि एक काफ़ी ज़्यादा Inflation रेट बोला जा सकता है। तो इस तौर पर फ्रेंड्स अब नीचे बात करेंगे तो इसी के बारे में पूरी एक्सप्लेनेशन इस न्यूज़ में देखने को मिलेगी। इसे मैं फिर से करता हूँ हाईलाइट, क्योंकि आप इसे देख लो, इस तरह की जो साइड में स्टेटमेंट वगैरह दी रहती है वो थोड़ी बहुत मेन टॉपिक रहती है, अहमियत रखती है। तो फ्रेंड्स मैं पूरी डिटेल्स में इसलिए किसी भी न्यूज़ को कवर नहीं कर पाता हूँ, क्योंकि अगर मैं डिटेल में कवर करूँ एक न्यूज़ को तो एक वीडियो में मैं या तो एक न्यूज़ या दो न्यूज़, एक से दो न्यूज़ से ज़्यादा मैं न्यूज़ कवर नहीं कर पाऊँगा। जबकि मार्केट में एक नहीं काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट न्यूज़ होती है जिसको बताना ज़रूरी होता है, इसलिए मैं हर एक वीडियो में चार पाँच, किसी में छः, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करता हूँ कि न्यूज़ को टच करूँ और मेन मेन चीज़ें बस बता दूँ। तो फ्रेंड्स बात करें इस वाले न्यूज़ के ऊपर, तो यहाँ पे बोला जा रहा है SEC drops the ball on crypto regulation and there are long term consequences says commissioner. तो जो कमिश्नर है वो ये कहती हैं कि सेक ने जिस तरह से जो crypto रेगुलेशन है उस पर अच्छे से मतलब पहल नहीं कर पाया या फिर उसमें एक तरह से असफल हो गया, उस कारण से जो लॉन्ग टर्म की कंसिक्वेंसेज है, मतलब परिसम जो एक तरह की स्थिति बनेगी डाउटफुल या फिर थोड़ी सी मतलब आप समझ लो, थोड़ी सी इसको समझाने में प्रॉब्लम हो रहा है इसकी मतलब एक्चुअल मीनिंग को। वैसे तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो कमिश्नर यही बोल रही है कि जो कंसिक्वेंसेज बनेंगे लॉन्ग टर्म में वो थोड़ी सी दिक्कत आएंगी, थोड़ी सी आपसी तालमेल जो बैठाना होता है उसमें जो है प्रॉब्लम आएंगी। जिस तरह से जो सेक है उसने क्या किया तो crypto रेगुलेशन को लगभग, अ, कं-, कंप्लीट करने में या एक तरह से नहीं अच्छे से कर पाया, असफल हुआ। यही सब चीज़ें यहाँ पर है। तो थोड़ा से नीचे आएंगे और डिटेल्स में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखो जो कमिश्नर हैं with the US Securities and Exchange Commission, इन्होंने वार्न करते हुए, चेतावनी देते हुए बोला कि जो सिक्योरिटीज मार्केट रेगुलेटर हैं उन्होंने क्या किया तो एक तरह से असफल हो गए crypto रेगुलेशन में। और यहाँ पर क्या कर रहे हैं तो we are not allowing, allowing, sorry, allowing innovation, innovation को अलाउ नहीं किया जा रहा है। और यहाँ पर to develop and experiments to happen in a wealthy way, अच्छे तरीके से जो इनोवेशन हो सकते थे, जो डेवलपमेंट हो सकते थे, जो एक्सपेरिमेंटल चीज़ें थी जो कि नई इनोवेशन के तौर पे, टेक्नोलॉजी तौर पे की जा सकती थी, उस तौर पे जिस तरह से यहाँ पे अलाउ नहीं किया जा रहा है, ये सब क्या चीज़ पैदा करने वाली हैं। तो ये एक तरह, एक तरह से लॉन्ग टर्म में आपसी जो तालमेल बैठाना होता है उसमें एक तरह से दिक्कतें आ सकती है। और साथ ही साथ ये क्या है तो एक तरह की फेल्योर है। यहाँ पे कौन कहा तो ये सारी बातें कमिश्नर ने कही है। तो चलो फ्रेंड्स थोड़े से नीचे आएंगे और कुछ कुछ मेन मेन चीज़ें जो है यहाँ पर देखेंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स सबसे पहले तो देखो ये जो सेक कमिश्नर है जिनका नाम आपको हेस्टर पियर्स है, और इन्होंने एक्सप्रेस किया अपने कॉन्सर्न को, अपने चिंता को, जिस तरह से यूएस ने क्या किया है तो रेगुलेशन जो थी crypto करेंसीज के रिगार्डिंग में, उस इंटर मतलब एक इंटरव्यू में इन्होंने सीएनबीसी के साथ में अपने इस विचार को प्रकट किया है। अब पियर्स के बारे में कुछ चीज़ें हैं जो कि आप देख लो। इन्हें बोला जाता है, ये किस नाम से जानी जाती हैं, तो crypto कम्युनिटी में इन्हें crypto मॉम के तौर पे बोला जाता है। तो crypto मॉम अगर इन्हें बोला जाता है तो इससे आप एक चीज़ तो समझ लो कि crypto की अच्छी खासी मतलब, अ, समर्थक है, crypto फ्रेंडली है और सपोर्टर है अच्छी खासी। अब यहाँ पे बोला जा रहा है for her support of the industry, तो crypto इंडस्ट्री को जिस तरह से ये सपोर्ट करते आ रही हैं, इस कारण से crypto कम्युनिटी वाले इन्हें crypto मॉम बोलते हैं। अब इन्होंने जो चैलेंजेज है crypto इकोसिस्टम पे, जिस तरह से मतलब रेगुले-, रेगुलेटरी स्टैंड पॉइंट से जो चैलेंजेस है crypto इकोसिस्टम में, उसके बारे में इन्होंने डिस्कशन की है। शुरुआती तौर पे कमिश्नर ने मेंशन किया फ्रॉड को, मतलब crypto industry, crypto ecosystem में जो फ्रॉड होती है। अब इन्होंने बोला there is a lot of fraud in this space because it's the hot area of the moment. अब इन्होंने कहा कि ये जो एक हॉट एरिया है, मतलब अभी के पल के, अभी के समय के लिए जिस तरह एक काफ़ी ये हॉट टॉपिक है, एक नई उभरती हुई टेक्नोलॉजी, नई उभरती हुई एक मार्केट है, तो यहाँ पे जो फ्रॉड है बहुत ज़्यादा होता है। मतलब इसे एक तरह का इन्होंने चैलेंज बताया कि ये एक चैलेंज है इस चीज़ के लिए, crypto इकोसिस्टम के लिए। और यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं जिसको मैं करता हूँ फ्रेंड्स हाईलाइट, तो इसे मैं करता हूँ जल्दी से हाईलाइट। उसके बाद फ्रेंड्स थोड़ा सा नीचे अगर हम लोग आएंगे तो इसी के बारे में यही सब जो मतलब अच्छे से जो crypto रेगुलेशन पर काम नहीं हो पाया अभी तक फिलहाल, उसी के बारे में ये चीज़ें जो है यहाँ पर इन्होंने बताया, अपनी जो बातें को इन्होंने रखा है कि जो crypto रेगुलेशन है उसको अच्छे से काम कर देना चाहिए था, बट अभी तक crypto रेगुलेशन जो है फेल्योर होते हुए देखने को मिल रहा है सेक के तरफ से। और इनका यह मानना है कि इस कारण से क्या होगा, तो जो इनोवेशन थे, जो डेवलपमेंट थे, उसमें एक तरह से जो दिक्कतें आएंगी, जो आगे बढ़ सकती थी वो सब थोड़ी सी धीमे पड़ जाएगी, स्लो डाउन होंगी एक तरह से, और आपसी जो तालमेल है एक लंबे समय तक वो बैठता नहीं दिखने को मिलेगा। तो यही सब चीज़ें जिस और चैलेंजेस की बात करें तो इन्होंने फ्रॉड को सबसे पहले बोला। फ्रॉड को आप एक तौर पे स्कैम समझ सकते हो, जो मार्केट में स्कैम होती है उसको यहाँ पर इन्होंने बोला। जो भी इलीगल वे में वर्क होती है मार्केट में, गलत तरीके से काम होती है, उसको इन्होंने फ्रॉड करके यहाँ पर टारगेट किया। अब फ्रेंड्स अगर डिटेल्स में बात करें तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको इन्होंने मतलब यहाँ पर एक्सप्लेन किया है, बट उतना टाइम नहीं है, सो मैं यहाँ पर ये सारी चीज़ें कंप्लीट नहीं कर पाऊँगा। बस ये कुछ चीज़ें हैं जिसको मैंने हाईलाइट कर दिया, बाकी कुछ कुछ चीज़ें और मैंने बता ही दिया था ऊपर में। फिर भी अगर आपको लगता है कि ये न्यूज़ आपको पढ़नी ज़रूरी थी तो फ्रेंड्स आप इसे सर्च कर लेना। टॉपिक तो आपको हर न्यूज़ का मैं बता ही देता हूँ, आपको पता ही रहता है। आप यहाँ पे देख लो, सेक ड्रॉप्स द बॉल करके crypto जो भी हेडलाइन है आप इस तरह से रिगार्डिंग करके सर्च कर लेना, आपको ज़रूर मिल जाएगा। या फिर सबसे अच्छा करना कि जो इनका नाम है आप देख लो यहाँ पे हेस्टर पियर्स करके जो सेक कमिश्नर है, इनको डायरेक्ट सर्च कर लेना। इनकी लेटेस्ट जो आपको कॉन्सर्न है, स्टेटमेंट है crypto कम्युनिटी, crypto इकोसिस्टम के रिगार्डिंग सर्च करना जरूर मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स सॉरी अभी के लिए क्योंकि वीडियो लंबी हो चुकी है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक जरूर करो, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।